Hello student, welcome to the second lecture of chapter set आज के हमारी topic है subset, types of subset and power set चलें स्टार्ट करें चलें subset के बारे में बढ़ते हैं subset की definition क्या होती है If every element of set A belongs to set B then A is called subset of B कहने का मतलब क्या है कि अगर एक set के यानि A set के जितने भी element है अगर B set से आए होंगे तो A, B का क्या होगा? subset होगा Example के तोर पर मालू मेरा A set है 1, 2, 3 B set मेरे पास है 1, 2, 3, 4, 5 अब A set के जितने भी element है जिसे 1 A में है, B में भी है 2 belongs to A और 2 B को belong कर रहा है 3 A के अंदर है, तो B के अंदर भी है तो A के अंदर जितने भी element थे वो B के अंदर है, तो मैं लगा A के होगा subset of B subset को मैंसे denote करते हैं A subset of B यानि कि A जो B में से ही आया है ठीक है, A की जो भी values आहीं कहां से निकाली गई है? B से निकाली गई है ठीक है, तो A आ गया subset of B अब B A का subset होगा की नहीं होगा मानलोब 4 जो है किसको belong कर रहा है? B को बर जो 4 है वो A को belong नहीं कर रहा है इसका अब B subset of A नहीं है ठीक है, A तो B का subset है बट B A का subset नहीं है, यानि कि B जो है A से बड़ा है ठीक है, इस case के अंदर B को हम कहेंगे B is called superset superset मारा एसा set जो दूसरे set को क्या कर रहा है 간े जैसे कि B is called superset यानि B A को क्या कर रहा है contain कर रहा है B के अंदर क्या आ रहा है? A आ रहा है ठीक है, तो इसको हम एहेंगे super set और A हमारा क्या रहा है यहाँ पर subset of B example लेके चलते हैं ठीक है आपके school के अंदर काफी सारी classes है ठीक है आप 11th class के अंदर हो तो school मेरे पास क्या हो गया? super set ठीक है और आपकी class इसका क्या हो गया? subset तो 11th class जो है वो school की क्या है? subset है योंकि 11th के अंदर है ठीक है सारे जो student है every student, every element every element of 11th class belongs to that school ठीक है आपके school से अगर 11th class की बात कर रहे हैं आपके school की तो जितने भी student होगे वो school को क्या कर रहे हैं? बलॉंक कर रहे हैं तो इसका मझा 11th class जो है वो school की क्या होगी? subset होगी ठीक है? पार्ट होगी बट जो school है वो 11th class का गया है subset है नहीं होगा तो इसका मतलब school मेरे यहाँ पर क्या होगया? super set और 11th class मेरे पास क्या होगी? यहाँ पर subset ठीक है? तो यह note कर लें आप next topic every set is a subset of itself ठीक है? हर एक set अपना ही subset होगा कैसे? example के तोरब मैंने मार लिया है यह मेरे पास है 1, 2, 3 ठीक है? अब 1, 2, 3 subset of 1, 2, 3 क्योंकि पहले set में 1 है दूसरे में भी 1 है यह 2 है यहाँ पर भी 2 है यह 3 है यह भी 3 है तो यह वाला set इसका क्या है? subset है ठीक है? तो इसका हर एक set अपना ही क्या होगा? subset होगा आगे चलते हैं, proper subset भी बात करते हैं if a is a subset of b and a is not equal to b then a is a proper subset of b क्याने का मतलब क्या है कि a अगर b का subset है और a b के equal भी नहीं है then a is a proper subset of b then जो a होगा, वो b का क्या होगा? proper subset होगा, ठीक है? तो a is subset of b अब example के तोरपे, मान लो मेरे पास a है 1, 2, 3 ठीक है? मैं एक set बनाता हूँ जैसे 1, यह वाला तो यह subset of a है तो यह ज़लो set जो a का subset है वो proper है कि नहीं है? क्योंकि इसके अंदर a की element है और a के अंदर 3 element है ठीक है? यह set जो है आपस में equal नहीं है ठीक है? जब भी subset और set आपस में equal नहीं होगा तो वो उनको हम कहते हैं proper subset उस subset को हम क्या कहते है? proper subset ऐसे मान लो, अगर मैं लिगता हूँ 2, 3 subset of a तो यह proper है क्योंकि यहाँ पर 1 नहीं है a में 1 है तो यह 2, 3 subset of a ठीक है? तो इसका मतलब अगर a, b का proper subset है तो इसका मतलब b में कोई ना कोई a के element ऐसा होना चाहिए जो a में ना हो ठीक है? यानि कि a और b ब्राबर ना हो improper subset करें improper subset if a is subset of b and a is not equal to b अगर a, b का subset है और a और b equal नहीं है तो इसका हम कहेंगे improper subset ठीक है? इसका मतलब क्या है? कि जैसे कोई यह set है 1, 2, 3 ठीक है? अगर इसका मेरे improper subset लिखना तो क्या होगा मेरे पास? 1, 2, 3 ही होगा ठीक है? जब set subset और set same हो तो इसको हम कहेंगे improper subset ठीक है? सब्सक्राइब नोट कर लिए आप next very important concept if n of a is small n then number of set in set a is 2 की पावर n ठीक है? माल लो को set a है उसके अंदर number of element जिसे हम लिखते है n of a इसका मतलब number of element in set a वो माल लो n है तो उसके अंदर number of subset कितने बनेंगे 2 की पावर n ठीक है? अब list तो कैसे बनाते है माल लोग मेरे पास set गिवन है a, b, c ठीक है जी? अब मैंने इसके क्या बनाने है number of subset a, b, c तीन element है तो सबसे पहले देखो 2 की पावर 3 कितने subset बनेंगे है यहाँ पर 8 subset बनेंगे ठीक है? बिना solve की अगर आपको question बुच्छा जाए कि इस set के अंदर माल लोग यह a set है a, b, c इसके अंदर तीन element है तो इसके कितने number of subset बनेंगे? कितने number of subset बनेंगे? वो formula के है 2 की पावर n यानि 2 की पावर 3 कितने बनेंगे यहाँ पर 8 दो बाते आपने याद रखनी है एक तो मेरे पास पहले लिख होए है कि मेरे पास every subset is subset of itself हर एक set जो है अपना ही subset है और 5 जो है वो subset of every set ये भी आपने याद रखना है कि जो 5 हो हर एक set का क्या है subset है तो 2 set 2 subset तो हमें सीधे मिल जाते है एक तो set itself A, B, C ठीक है एक set itself बन गया A, B, C ये भी subset होगा A का set itself एक मेरे पास क्या बन गया 5 ठीक है ये दो बन गये अब हम proper subset बनाएंगे proper जो इससे छोटे होंगे T number है A, B, C देखो सबसे पहले हमें ये दो लिखे A, B, C 5 ये तो हर बार आएगा set itself आएगा और 5 तो हमेशा ही आएगा जितने मर्जी हम set बढ़ ले उसके बाद 3 element है A, B, C इनको अलग लिखे हैं पहले single single लेते हैं A, B और C तो ये भी A का subset ये भी A का subset ये भी A का subset ठीक है अब pairing करते हैं मेरे पास क्या आजाएगा A, B ठीक है ये पहले A, B ले लिया फिर B, C B और C को ले लिया ठीक है फिर C, A ठीक है फिर मैंने C और A को ले लिया जैसे A और B B और C और C और A आब देखो 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो number of subset complete होगे ठीक है देखो ये मेरे पास 2 ये single single फिर ये pairing मना दी 2 ठीक है तो मेरे पास कितने आने चाहिए थे 8 आने चाहिए 8 आ गए है किसी भी अब अगर मालनों ऐसे है A मेरे पास है 1, 2 B set मेरे पास है 1, 2 ठीक है अब इसकी कितने number of subset होगे element कितने count कर लो 2 तो 2 की power 2 यानि कितने subset होगे 4 अब कैसे बनाएंगे 2 तो fix हमारे पास एक तो 5 आएगा पहले और set itself कितना आएगा 1 और 2 ठीक है हम subset जब भी लिखेंगे सबसे पहले 5 और set itself तो लिखेंगे दो ये होगे अलग से अब single में लिखेंगे तो 1 और 2 ठीक है pairing में तो पहले आ चुका है तो इसके नवर कितने बनने थे मेरे पास subset 4 बनने थे तो 1, 2, 3, 4 4 subset बनने पास बन गए है ठीक है चले नोट कर ले आप next देखो माल लो मेरे पास a set के बएद है 1, 2, 3 तो जिसके इस element है 1 belongs to a ठीक है ये element है a set का वो a को क्या कर रहा हूँ ब्लॉंग कर रहा हूँगा 2 belongs to a 3 belongs to a ठीक है अगर मैं इस element के उपर set डाल दता हूँ ठीक है अब ये set बन गया set a set का क्या है ये set a के अंदर से आया हूँए तो ये a का क्या हो जागा subset हो जागा यहाँ पर अगर ऐसे डाल दूँ तो वो a क्या हो जागा subset हो जागा अगर ऐसे set डाल दूँँ तो वो a क्या हो जागा subset हो जागा यह तो समझते हो क्योंकि 1 belong कर रहा था A जो element belong कर रहा था उसके उपर अगर मैं set डाल दूँ तो वो A क्या हो जागा? subset 2 belong कर रहा था A अगर उसके उपर set डाल दूँ तो 2 subset होगा A का 3 के पर ऐसे डाल दिया तो 3 क्या होगा? A का subset में given है 1, 2, 3, 4, 5 3,4 जो मैं set की form में दिया हुआ है पहला question उसने पुछा है 3,4 belongs to A यह जो 3,4 set की form में हो A को belong कर रहा है अब देखो A set को धियान से देखो उसके element कौन से है 1,2,3,4 set की form में है अगर set की form में है तो वो उसको belong कर रहा है यह element है, उसके अंदर पड़ा हुआ है जैसे यह 1, A का element है 2, A का element है यह element है, 5 element है कोई भी element है, set को क्या करेगा belong करेगा, तो यह element किसको belong कर रहा है A को belong कर रहा है अब यह अगर कोई element है वो set का subset नहीं होगा वो set को belong करता होगा तो ये ये तो सही है ये मेरे पास क्या हो गया false हो गया क्योंकि ये दिख तो set रहा है पर ये set a के अंदर as it is पड़ा हुआ है तो ये subset नहीं होगा ठीक है अब element के उपर set डाल दे किसी भी element के उपर मैं ऐसे डाल दूँ तो वो a का क्या बन जाता है subset बन जाता है ऐसे element 3,4 एक element है set की form में उसके उपर फिर अभी डाल दी set बना दिया अब ये क्या होगा a का subset होगा चलो ये सो सही हो गया फिर से ये तीन questions बहुत confusing है 3,4 set की form में a के अंदर given है तो उसका मो a को blank करेगा अब यहाँ पर 3,4 set की form में है पर element है पर subset तो होगा नहीं अब यहाँ पर element के बाहर फिर curly bracket डाल दी element क्या है 3,4 का set फिर curly bracket डाल के उसको set बना दिया अगर element से set बना दे वो एका क्या हो जागा subset हो जाएगा फॉर्थ अब फॉर्थ में देखो एक element 1 उठाया, 2 उठाया, 5 उठाया उसका set बना दिया तो वो एका automatically क्या बन जाएगा, subset बन जाएगा तो यह यह भी ठीक है यह भी ठीक है अब फिर्थ देखो, 1,2,5 set, 1,2,5 जो set की form में लिखा है वो belongs to तो करेगा है नहीं एक को belong करेगा है निसका मलब यह false है, क्योंकि अगर मैंने element का set बना दिया हो, वो automatically set का subset हो जाएगा आगे 6, 5 belongs to A set के अंदर कहीं 5 दिख रहा है नहीं दिख रहा है, 5 मलब खाली set यहां 5 का मतलुक क्या ऐसे तो इसका मलब यह भी गलत है क्योंकि A belong के लिए element अंदर होना चाहिए अब 5 is a subset of A 5 is a subset of every set यह याद रखना है अपने 5 किसी भी set का subset होगा तो यह तो हमेशे true होगा 5 subset of A, 5 subset of B कोई भी A, B हो अब यहां पर बहुत पंदीस होगी यह question के अंदर 5 को set की form में लिखके A का subset बना दिया है तो पहली बात और 5 बलॉंग भी नहीं कर रहा है तो 5 के अंदर set डाल दियो ठीके तुसका में लगो сейчас नहीं होगा अकेला फाइच सबसेट होता है 5 असल में एक set होता है खाली set ठीके टो अगर मैंने इस set के अंदर 5 लिखा है तो यह खाली set नहीं बनता है और 5 किसी भी सेट का पावर सेट क्या होता है उस सेट के जितने भी सबसेट हैं। इस टो सब सेट को हम क्योथ है पावर सेट के यादा है। जिसे P of A पड़ते हैं इसको ठीक है तो यह हो गया पावर सेट of A मानलों A सेट में दिया है 1,2,3 तो पहले हमने किया है कि इस सेट के कैसे बनाते हैं सब सेट सबसे पहले तो सेट इटसल और 5 तो आना है अने 2 आगे उसके बाद हम 1, सिंगल, सिंगल, 2, 3 फिर पेडिंगों लेते हैं 1,2,1,2,2,3,1,3 ठीक है ऐसे लिख देते हैं तो 2 की पावर 3 कितना आने चाहिए 8 मेरे पास आगे है ठीक है अब पावर सेट का मरलों क्या है सब से पहले पावर सेट निकानने के लिए हमें क्या चाहिए सब सेट आना चाहिए कैसे बनाते हैं ठीक है वो हमने पीछे सीख लिए है तो पावर सेट आफ एक कैसे आएगा इस सब सेट के अंदर लिख देंगे ठीक है पावर सेट क्या है जितने भी सब सेट है एसेट के उनका मैं क्या बना दूँगा set बना दूँगा ठीक है तो यह हो जाएगा मेरे पास power set ठीक है इसका मतलब यहाँ एक चीज याद रखना अगर ऐसे मालो one subset है a का इसका मालो यह जो किसको belong करेगा power set को ठीक है अगर कोई a का subset है वो डॉटमेंटली किस में चला जाएगा power set के अंदर चला जाएगा power set के element में चला जाएगा इसके यह power set को क्या करता होगा belong करता होगा ठीक है इसे यह है वालो दूट तो one टू किसके अंदर पी आफ एक अंदर है तो उसका मतलब 1,2 किसको बिलॉंग करेगा पावर सेट आफ एको बिलॉंग करेगा अगर कोई सबसेट है एका तो वो डेफिनिटिलि पावर आफ सेट आफ एको क्या करेगा बिलॉंग करेगा चले नोट कर ले